हेलो बच्चों, मैं अनंत कुमार Dare Class में आपका स्वागत करता हूं। तो हमने पिछले वीडियो में केमिस्ट्री का नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया था, अम्ल, भस्म और लवण। तो हमने उसमें अम्ल की परिभाषा वगैरह पढ़ा था। तो आज हम अम्ल के गुण के बारे में अध्ययन करेंगे। तो चलिए हम आज का यह वीडियो स्टार्ट करते हैं इसके साथ। तो आज का टॉपिक हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो है अम्ल के गुण। तो हम लोग अम्ल के कुछ भौतिक और रासायनिक गुणों के बारे में बात करेंगे। तो अम्ल के पहले गुण की अगर हम बात करें दोस्तों, अगर हम कल बताए थे, परिभाषा दिए थे अम्ल का कि अम्ल वह पदार्थ होता है जो स्वाद में खट्टा होता है और वह धातु के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है, तो हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है। और साथ ही ये भी बताया था हमने कि आर्हेनियस ने जो अम्ल की परिभाषा दिया था उसमें ये बताया था उन्होंने कि जब भी हम किसी अम्ल को जल में डालते हैं तो होता ये है कि उससे हाइड्रोजन आयन प्राप्त होता है। तो हाइड्रोजन आयन हमेशा उससे प्राप्त होगा। तो अब हम अगले पार्ट पे चलते हैं इसके कि अम्ल के क्या क्या गुण होते हैं, वह किसी पदार्थों के साथ किस प्रकार से अभिक्रिया करता है, तो इसके बारे में हम आज अध्ययन करने वाले हैं। तो इसका पहला गुण है कि स्वाद में खट्टे होते हैं, जैसा कि इसके डिफिनेशन में ही हमने बता चुका था। तो अम्ल जो होते हैं स्वाद में खट्टे होते हैं। दूसरा, कुछ ऐसे भी अम्ल होते हैं जो बहुत ही जहरीले होते हैं। कुछ ऐसे भी अम्ल हैं जो कैसे हैं, जहरीले हैं। तो कुछ अम्ल हैं जो जहरीले हैं, जैसे कि कार्बोलिक अम्ल। जो कार्बोलिक अम्ल होता है जिसे हम फिनॉल के नाम से जानते हैं, वो बहुत ही जहरीला होता है। तो ऐसे भी बहुत सारे अम्ल हैं जो हमारे फायदे के लिए भी हैं और बहुत ऐसे भी अम्ल हैं जो हमारे नुकसान के लिए भी हैं। तो हानिकारक होते हैं, यानी कि जहरीले होते हैं, जैसे कार्बोलिक अम्ल, ये बहुत ही जहरीला होता है। इसका एक और नाम है फिनॉल, आप लोग इससे वाकिफ होंगे। नेक्स्ट बात करते हैं कि कुछ ऐसे भी अम्ल होते हैं जो हानिकारक भी होते हैं और संक्षारक भी होते हैं। जैसे कि हम बैटरी में यूज करते हैं जो अम्ल, जिसे हम बैटरी अम्ल भी के नाम से जानते हैं, वो होता है H two S O four यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल। तो कुछ ऐसे भी अम्ल हैं जो संक्षारक के रूप में भी यूज किए जाते हैं और इनका उपयोग जो है बहुत जगह पर किया जाता है। जैसे कि सल्फ्यूरिक अम्ल की अगर हम बात करें दोस्तों, तो यह जो होता है इसका सूत्र होता है H two S O four. यह बहुत ही खतरनाक तरह का एक अम्ल है। अगर आपको कहा जाए कि पानी में हमें अम्ल को मिलाना है तो आप क्या कीजिएगा, यानी कि H two S O four को अगर हम कहें कि आप इसे पानी में मिलाइए, वाटर अगर दे दिया जाए आपके पास और एक बर्तन में सल्फ्यूरिक अम्ल दे दिया जाए, तो आप दोनों में किसको किसको ऐड करेंगे? ये है आपका एच टू ओ और ये है H two S O four. तो इस अम्ल के बारे में आप जानते हैं कि बैटरी में इसका उपयोग किया जाता है और अगर आपके शरीर पे ये पड़ जाए तो ये आपके शरीर को जला सकता है। तो अगर हमें पानी और सल्फ्यूरिक अम्ल को मिलाना हो तो क्या करते हैं, तो आगे हम बात करेंगे कि कैसे इसको मिलाया जाए। सबसे पहले हम इसके गुण के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। इसका उपयोग हम कहाँ पे करते हैं, तो बैटरी अम्ल के रूप में करते हैं। नेक्स्ट बताते हैं नाइट्रिक अम्ल के बारे में। तो नाइट्रिक अम्ल जो होता है ये भी बहुत ही खतरनाक तरह का अम्ल है, जिसका सूत्र होता है एच एन ओ थ्री। दोस्तों इसका उपयोग जो है हम बम बनाने में यूज़ करते हैं। जो विस्फोटक पदार्थ होते हैं उनको बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। जो बम विस्फोटक पदार्थ होते हैं उसको बनाते हैं। और साथ ही इसका उपयोग खाद्य बनाने में भी उपयोग किया जाता है। जो खेतों में खाद डाला जाता है उसको बनाने में इसका उपयोग हम करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इसके गुण के बारे में। तो कुछ ऐसे भी अम्ल हैं, कल हम आपको अम्ल के हम लोग गुण की बात कर रहे हैं, तो आगे चलते हैं अम्ल के गुण के बारे में। तो तीसरा है आपके अम्ल का गुण कि अब हम इसके रासायनिक गुण के बारे में बात करेंगे कि धातु से अभिक्रिया। तो जब कोई अम्ल सक्रियता श्रेणी में हाइड्रोजन से ऊपर की धातुओं से अभिक्रिया करता है तो हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है। तो दोस्तों जब कोई अम्ल सक्रियता श्रेणी में हाइड्रोजन से ऊपर के धातुओं से अगर अभिक्रिया करता है तो वह हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है, जैसे कि हम पहले ही बता चुके हैं। यहाँ पर एक नया टर्म यूज हो रहा है सक्रियता श्रेणी। ये क्या होता है?
तो मेरे पास बहुत सारे धातुएं हैं, उन धातुओं को किया यह गया है कि उनकी सक्रियता के आधार पर, क्रियाशीलता के आधार पर एक श्रेणी बनाया गया है, जिसमें हम ऊपर से लेकर के नीचे आते हैं तो उनकी सक्रियता श्रेणी जो है, सक्रियता गुण जो है वो कम होता है। तो देखते हैं कि कैसे श्रेणी बनाया गया है। तो सक्रियता श्रेणी पर थोड़ा सा ध्यान देंगे। तो सबसे पहला जो तत्व है वो है पोटेशियम, इसके बाद है कैल्शियम, सोडियम, मैग्नीशियम और फिर एल्युमिनियम, जिंक, फेरस, टीन। तो ये सब जो है सक्रियता श्रेणी में आते हैं। और ये लेड, इसके बाद हाइड्रोजन स्टार्ट होता है, कॉपर और H G, A G, A U. तो दोस्तों ये है सक्रियता श्रेणी। जब हम ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो सक्रियता गुण क्या होता है, कम होता है धीरे धीरे। तो यहाँ पर आप हाइड्रोजन को देख रहे हैं, इस हाइड्रोजन से ऊपर के जो धातु हैं, ऊपर के जो धातु हैं वो किसी अम्ल से अभिक्रिया करते हैं तो क्या करते हैं, हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं। ध्यान दें बच्चों कि अगर इन धातु, इस हाइड्रोजन से ऊपर के जो धातु हैं ये अगर अम्ल से अभिक्रिया करें तो हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं, और इसके जो नीचे के जो धातु हैं वो बहुत ही कम क्रियाशील धातु हैं और ये किसी भी अम्ल से अभिक्रिया करके कोई अभिक्रिया नहीं करते हैं जब तक कि उसमें कोई हम बाहर से कोई पदार्थ न मिलाते हैं, मतलब कोई ऐसा पदार्थ ना मिलाए जो अभिक्रिया को बढ़ाया बढ़ावा दे, तब तक वह अभिक्रिया होता नहीं है, मतलब कि हाइड्रोजन गैस वगैरह भी मुक्त नहीं करता है। तो आइए उदाहरण के साथ हम बात करते हैं। हम सोडियम को अगर लें, सोडियम और साथ में कोई अम्ल ले लीजिए जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी कि एच सी एल, ये दोनों आपस में अभिक्रिया करके क्या बनाएगा जी, तो बना देगा आपका सोडियम क्लोराइड और साथ में बनेगा एच टू गैस मुक्त हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यह जो धातु है वह अम्ल के साथ अभिक्रिया करके क्या किया, हाइड्रोजन गैस मुक्त किया। यह कहाँ का धातु है, तो हाइड्रोजन से ऊपर की है, सक्रियता श्रेणी में हाइड्रोजन से ऊपर है, तो इसके ऊपर कोई भी धातु ले लीजिए, अम्ल से अभिक्रिया कराइएगा तो हाइड्रोजन गैस ही मुक्त होने वाला है। दूसरा उदाहरण ले लीजिए, F E ferrous plus H two S O four ले लीजिए, ये आपका सल्फ्यूरिक अम्ल है, इन दोनों में अभिक्रिया कराइए, क्या बनेगा जी, F E S O four plus H two. तो ये जो भी क्रियाएं हैं हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन गैस मुक्त हो रही है। तो हमें याद रखना है सिर्फ ये बात है कि जब भी कोई अम्ल सक्रियता श्रेणी में हाइड्रोजन से ऊपर की धातुओं से अभिक्रिया करता है तो हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है। चलिए हम नेक्स्ट गुण की बात करते हैं। पॉज कीजिए। अम्ल के हम नेक्स्ट गुण के बारे में बात करते हैं। तो चौथा नंबर इसका गुण है अम्ल का कि अम्ल धातु के कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट से अभिक्रिया कर लवण, जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू बनाता है। दोस्तों ध्यान दें कि जब भी कोई अम्ल धातु के कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट से अभिक्रिया करता है तो तीन चीज़ों का निर्माण होता है, हमेशा ही हमेशा यही तीनों चीज़ बनेंगे। वो क्या है? तो पहला है लवण, दूसरा जल और तीसरा कार्बन डाइऑक्साइड है जो गैस के रूप में हमें प्राप्त होगा और यह उस अभिक्रिया से बाहर निकल जाएगा। ठीक है, तो आइए कोई उदाहरण लेकर के हम देखते हैं। तो जैसा कि हम एक बात करते, कोई उदाहरण ले लेते हैं एग्जाम्पल में, जिंक कार्बोनेट। कार्बोनेट का एक पहचान होता है कि लास्ट में धातु के साथ सी ओ थ्री लगे रहेगा। तो अगर सी ओ थ्री लगा है तो हमें समझ जाना है कि वो कार्बोनेट है। तो जिंक कार्बोनेट अगर H two S O four से अभिक्रिया करा दे, इसका हम H two S O four से अभिक्रिया कराएं तो हमने बताया कि यह एक अम्ल है और जब भी अम्ल किसी धातु के कार्बोनेट से अभिक्रिया करता है तो क्या बनाता है जी? तो लवण बनाता है, जल बनाता है और कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। तो आइए देख लीजिए क्या क्या बनेगा। तो लवण के रूप में बनने वाला है Zn और S O four आपस में मिल करके Z N S O four बनाएगा, ये दोनों मिल गए आपस में, और साथ में क्या बनने वाला है? जल बनेगा H two और इसका एक O निकल जाएगा और बन जाएगा H two O, और साथ में यहाँ पे बनने वाला है आपको देखिए सी ओ थ्री था, एक O इसके साथ चला गया तो बचा कितना? सी ओ टू। देखिए कितना सिंपल, बहुत ही सिंपल है कि अगर zinc carbonate H two S O four से अभिक्रिया किया तो ये जिंक इस सल्फेट के साथ जुड़ करके जिंक सल्फेट और ये एच टू ओ इसके एक ऑक्सीजन के साथ जुड़ करके एच टू ओ और यहाँ पर बच गया सी ओ टू, यानी कि तीन चीज़ों का निर्माण हुआ, लवण, जल और कार्बन डाइऑक्साइड। और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है गैस के रूप में बाहर निकल जाता है। तो ये तीर का चिन्ह हमने बताया था कि किसी भी अभिक्रिया को ज़्यादा से ज़्यादा अगर उपयोगी बनाना है तो हम क्या करेंगे, तो जो गैस बाहर निकलते हैं उनके साथ में हम एक तीर का चिन्ह ऊपर की ओर दर्शा देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट उदाहरण की हम बात करते हैं, सोडियम सोडियम कार्बोनेट की उदाहरण ले लीजिए। <clears throat> Sodium carbonate, इसकी भी अभिक्रिया अगर हम H two S O four से कराएं तो क्या बनेगा? देखिए बनने वाला ये कि ये जो सोडियम है वह एस ओ फोर के साथ जुड़ करके सोडियम सल्फेट बनाएगा, यानी कि N A two S O four, N A two S O four बनाया, और साथ में जल बनाता है, जल बनाता है तो जल का सूत्र जानते हैं एच टू ओ और फिर सी ओ टू। तो आप देख रहे हैं कि जो भी कार्बोनेट है धातु के वो सब अम्ल से अभिक्रिया करके क्या बना रहा है जी? लवण, जल और कार्बन डाइऑक्साइड ही बना रहा है। अब हम बाइकार्बोनेट की बात कर लेते हैं, तो सोडियम बाइकार्बोनेट का उदाहरण लेते हैं। बाइकार्बोनेट में देखिएगा हाइड्रोजन एक जुड़ जाता है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट, इसकी अभिक्रिया आप चलिए दूसरे अम्ल से करा लेते हैं, तो एच सी एल से करा लेते हैं। तो क्या बनने वाला है <clears throat> होगा ये कि ये सोडियम इस क्लोरीन के साथ जुड़ करके सोडियम क्लोराइड बनाएगा और फिर ये H और H जुड़ करके H two और इससे निकल जाएगा O और बन जाएगा H two O। आपको पता ही होगा दोस्तों कि जब भी कोई अभिक्रिया होती है तो जो पदार्थ होते हैं पहले वो टूटते हैं, फिर आपस में एक नए ढंग से जुड़ते हैं, जैसा कि हमने रासायनिक अभिक्रिया की डेफिनेशन में बताया था। तो यहाँ पर ये जो सभी जो पदार्थ हैं आपस में टूटते हैं और फिर एक नए ढंग से जुड़ते हैं, तो इन चीज़ों का निर्माण होता है और साथ में बनने वाला है कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस के रूप में ऊपर निकलेगा। ठीक है, तो हम आशा करते हैं कि ये गुण जो है आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। चलिए हम नेक्स्ट गुण की बात करते हैं। तो आपका अगला गुण है पाँच नंबर। हमने जब हम रासायनिक अभिक्रिया पढ़ रहे थे, रासायनिक अभिक्रिया के विभिन्न प्रकार, तो उसमें हमने पढ़ा था कि उदासीनीकरण अभिक्रिया के बारे में। तो उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या था कि जब भी कोई अम्ल अम्ल किसी भस्म से अभिक्रिया कर लवण तथा जल बनाते हैं। ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखें हमेशा कि जब भी कोई अम्ल है वो किसी भस्म से अभिक्रिया करता है तो दो चीज़ों का निर्माण होता है, वो है पहला लवण और दूसरा है जल। आइए उदाहरण से हम बात करते हैं। तो उदाहरण में अगर हम लें <clears throat> तो एच सी एल एक प्रकार का क्या है, अम्ल है, और दूसरा N A O H ले लेते हैं, यह है सोडियम हाइड्रोक्साइड। इन सूत्रों का आप नाम याद रखें। आप क्या करें कि एक लिस्ट बनाएं जिसमें आप सभी सूत्रों को लिखें, जितने भी यौगिक आ रहे हैं, जितने भी अम्ल लवण जो भी आ रहे हैं, उनका सूत्र अगर आपको याद रखना है तो एक कॉपी में एक अलग से इसका नोट्स बनाएं और इन सबको याद करें। डेली आप लगभग दो या तीन दिनों पर उनको आप पढ़ सकते हैं, जिससे कि आप उसे आसानी से याद रख सकते हैं। केमिस्ट्री में यही होता है कि जब भी आप पढ़ने बैठते हैं तो सबसे प्रॉब्लम होता है ये कि आपको सूत्र जो है याद नहीं होते हैं, किसी भी यौगिक के सूत्र याद नहीं होते हैं, रासायनिक अभिक्रियाएं याद नहीं होती है। तो केमिस्ट्री पढ़ने का सबसे बेहतरीन तरीका हमने आपको पहले ही बता चुका है कि आप इन सूत्रों को दो या तीन दिनों पर रिवीजन करते रहें और साथ ही साथ इन अभिक्रियाओं का लिख करके प्रयास करें, क्योंकि केमिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसे लिखने से बहुत ज़्यादा आता है। और मैथ भी आप जानते हैं, अगर ज़्यादा हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो हमें अच्छी तरीके से समझ आ जाती है। उसी प्रकार इन अभिक्रियाओं में भी है, इन समीकरणों में है, ज़्यादा से ज़्यादा लिखना पड़ता है तब हमें समझ आती है। तो चलिए हम बात करते हैं इस गुण पे कि जब भी कोई अम्ल किसी भस्म से अभिक्रिया करता है तो क्या बनाता है, लवण और जल बनाता है। तो यहाँ से लवण अलग कर लीजिए और जल अलग कर लीजिए, तो लवण बनेगा तो एन ए सी एल बन जाना है <clears throat> और साथ में जल का सूत्र तो आप बचपन से पढ़ रहे हैं एच टू ओ। ठीक, ना, वहीं पर स्टॉप कर दीजिएगा। तो आपका अम्ल का अब अगला गुण की बात करते हैं, सिक्स नंबर, कि अम्ल जो होता है वह किसी अम्ल धातु के ऑक्साइड से, धातु के जो ऑक्साइड होगा तो धातु के ऑक्साइड से अभिक्रिया कर लवण तथा जल बनाता है। तो ये क्या कह रहे हैं आप? आपने तो पहले भी कहा था कि जब भी कोई अम्ल किसी भस्म से अभिक्रिया करता है तो लवण तथा जल बनाता है। फिर बात आप वही कह रहे हैं कि अम्ल धातु के ऑक्साइड से अभिक्रिया कर लवण तथा जल बनाता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो धातु के ऑक्साइड हैं क्या वो भी भस्म नहीं है? एकदम है। तभी तो ऐसा हो रहा है कि लवण और जल इसमें भी बन रहा है और लवण और जल इसमें भी बन रहा है। तो हमें एक चीज़ और याद रखना है दोस्तों कि जितने भी धातु के ऑक्साइड होते हैं वो मूलतः भस्म ही होते हैं। तो धातु के ऑक्साइड मूलतः मतलब कि भस्म होते हैं। तो जब भी यह भस्म से अभिक्रिया होगा अम्ल का तो लवण तथा जल का ही निर्माण होने वाला है। तो चलिए कोई उदाहरण लेते हैं। तो आप वाकिफ होंगे इसके बारे में, ये किस धातु का ऑक्साइड है जी? तो कॉपर ऑक्साइड है। इसका अभिक्रिया करा लीजिए आप H two S O four से, क्या बन जाएगा जी? तो कॉपर सल्फेट एक लवण बनेगा और साथ में बनने वाला है एच टू ओ। तो कॉपर सल्फेट यानी कि S C U S O four plus में एच टू ओ, लवण तथा जल का निर्माण हुआ। तो चलिए दोस्तों अब अगले एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं कि जिंक ऑक्साइड यानी कि Z N O plus H two S O four, ये आप देख रहे हैं जिंक ऑक्साइड है यानी एक धातु का ऑक्साइड है। तो जब भी धातु का ऑक्साइड होता है वो क्या होते हैं? तो भस्म होते हैं। और जब भस्म किसी अम्ल से अभिक्रिया करता है तो लवण तथा जल का निर्माण करता है। तो आइए ये Z N S O four के साथ जुड़ करके Z N S O four और साथ में ये एच टू ओ के साथ जुड़ करके एच टू ओ बनाएगा। <clears throat> समझ गए? नेक्स्ट गुण की बात करते हैं आठ नंबर, कि जब भी हम अम्ल को जल में डालते हैं तो क्या होता है। हम पहले बात कर चुके थे इस पे थोड़ा सा। तो अम्ल जल से अभिक्रिया कर आयन में टूट जाता है और ऊष्मा प्राप्त होता है। ध्यान दे दोस्त यहाँ पे कि जब भी कोई अम्ल जल में अगर हम डालेंगे उसको तो होगा क्या कि वह आयनों में टूट जाएगा, और जब वह टूटेगा तो उससे क्या होगा, हमें ऊष्मा प्राप्त होगी। ऊष्मा जानते हैं क्या होती है, गर्मी प्राप्त होगी। देखिए आइए <clears throat> उदाहरण से बात करते हैं। एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक प्रकार का क्या है, तो ये अम्ल है। जब हम इसे हम डाल देंगे जल में, यानी कि एच टू ओ में जब हम डालेंगे तो आर्हेनियस ने भी बताया था ये बात कि हम इसको जल में डालते हैं तो हमें हाइड्रोजन आयन प्राप्त होता है, लेकिन वही अगर हम अभिक्रिया के रूप में देखें तो आयनों के रूप में टूट रहा है, तो हाइड्रोजन आयन साथ में क्लोरीन आयन बनेगा। <clears throat> ठीक है, लेकिन एक चीज़ और यहाँ पर लिखा हुआ है कि ऊष्मा प्राप्त होता है, तो जब भी ऊष्मा प्राप्त होता है तो हम प्लस ऊष्मा जोड़ देते हैं, याद होगा आपको, प्लस ऊष्मा हम जोड़ देते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं H two S O four, एक और उदाहरण ले लीजिए जिसके जिसके बारे में हमने पिछली बार पिछली बार नहीं इसी इसी वीडियो में हम बात किए थे कि कैसे हम जल में इसको मिलाएंगे। तो इसी पर आज चर्चा करने वाले हैं कि कैसे हम H two S O four को जल में डालें। क्या होगा कि अगर हम सल्फ्यूरिक अम्ल को जल में डाल दें, तो हम देख रहे थे कि H two S O four को जल में डालने पर यह हाइड्रोजन आयन और सल्फेट आयन में टूट जाता है और साथ में साथ में हमें ऊष्मा प्राप्त होता है। तो हम ये बात कर रहे थे दोस्तों कि अगर हम अम्ल को जल में मिलाते हैं तो ये आयनों में टूट जाते हैं। एक चीज़ हमें और ध्यान देना है, यह जो हाइड्रोजन है यह इस विलयन में स्वतंत्र रूप से नहीं रह सकता है। तो होता यह है कि यह जो हाइड्रोजन आयन है यह दोबारा फिर जल से अभिक्रिया करता है, या दोबारा जल से अभिक्रिया करता है हाइड्रोजन आयन, और हमें प्राप्त हो जाता है हाइड्रोनियम आयन। तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे कि जब भी किसी अम्ल को हम जल में डालते हैं तो होता यह है कि वो आयनों में पहले टूटता है, तो हाइड्रोजन आयन और क्लोरीन आयन में टूट गया, हाइड्रोजन आयन और सल्फेट आयन में टूट गया, और फिर होगा ये कि ये जो हाइड्रोजन आयन है वो जल से अभिक्रिया करके क्या बनाएगा जी, हाइड्रोनियम आयन। ठीक है, चलिए तो ये समझ गए। हम बात कर रहे थे अभी कि H two S O four को जल में डालना है या जल को H two S O four में डालना है, कौन सा उपाय सबसे बेहतर होगा।
तो ध्यान दीजिए कि जिस प्रकार गर्म तेल हो उसमें हम पानी डालें तो होता क्या है कि उड़ने लगता है, जो गर्म तेल है वो उड़ने लगता है। तो उस प्रकार इसमें भी होता है कि जल में अगर हम एच टू ओ डालते हैं तो ये दोनों उड़ने लगते हैं और हो सकता है आपके मुंह पर आके पड़ सकता है तो आपका मुंह जल जाएगा, क्योंकि हमने बताया कि जो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है बहुत ही खतरनाक तरह का एक अम्ल है जो बैटरी में यूज करते हैं, जिससे आपका मुंह जल सकता है। तो हम करते ये हैं कि <clears throat> जल में एक बर्तन ले लेंगे जल से भरा हुआ, और इसमें बूंद बूंद करके सल्फ्यूरिक अम्ल, बूंद बूंद करके सल्फ्यूरिक अम्ल इसके दीवार के सहारे गिराते हैं। इसकी दीवार के सहारे थोड़ा थोड़ा करके सल्फ्यूरिक अम्ल को हम गिराते हैं। दोस्तों ऐसा क्यों करते हैं हम बताते हैं आपको। और फिर थोड़ा थोड़ा डाल करके मिलाएंगे, फिर डालेंगे, फिर इसकी दीवार के सहारे ही। अगर आप डायरेक्ट डालते हैं तो पानी उड़ जाएगा और फिर आपके मुंह पर आके पड़ेगा और पानी से कुछ नहीं होगा। अगर हम ऐसा कर दे कि सल्फ्यूरिक अम्ल भर दे और इसमें पानी डायरेक्ट हम डाल दे एच टू ओ, होगा ये अब कि सल्फ्यूरिक अम्ल उड़ेगा और डायरेक्ट आपके मुंह पर और आपका मुंह जाएगा जल। इसलिए यह कार्य कभी नहीं करें। तो जब भी आपको सल्फ्यूरिक अम्ल और जल को मिलाना हो तो जल में बूंद बूंद करके दीवार के सहारे सल्फ्यूरिक अम्ल को थोड़ी थोड़ी मात्रा में डालते हैं और फिर उसे मिलाते हैं। तो आज का वीडियो यहीं तक रहेगा। हम यहाँ पे अम्ल के गुण के बारे में बात किए, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, और अगर कोई इसमें कोई प्रॉब्लम हो रही है तो हमें कमेंट करें। आपकी कमेंट का हमें इंतज़ार रहेगा और ज़रूर आपको आंसर देंगे। धन्यवाद।